भागलपुर स्मार्च सिटी ने खगोलिये घटना की विविन नगतिवीदियों टिपड़ियों और अबधावनाओं के माध्यम से खगोल विज्ञान में छात्यों की रूची को बढ़ावा देने के लिए एक उपयोगी पाठी तरगतिवीदी की रूप में विक्रम सीला खगोल विज्ञान प्रयोक्षाला की स्थापना की है। यह प्रयोक्षाला बिहार का पहला खगोल विज्ञान प्रयोक्षाला जिससे भागलपूर स्मार्सिटी द्वारा विक्सित किया गया है। विक्रम सीला एस्ट्रोनामी लैब का सुबारम एक जनवरी 2023 को भागरपूर के राजकिये बालिक का इंटर्विद्याले में किया गया। साथ ही आम बच्चों के लिए लैब खोल दिया गया। प्रियोग शाला में खगोल विज्ञान से संबंदित आधुनी की अंतर मौजूद है। लैब में अंतरिक्स से जुरी सारी जानकारियां जैसे ग्रह, आकाश गंगा, उलका पिंड, पुछल तारा आधी को मनरंजक तरीके से समझाया गया। खगोलिये वेद सारा में उच्छ स्रेनी का टेलिस्कोप एवं अनुपकरन रखे गये हैं। भौतिक विज्ञान के भी कई नियमों को बच्चे अब आसान तरीके से समझ सकेंगे, जिससे ग्रहों, नक्षत्रों को आसानी से देखा और समझा जा सकेगा। सहरी छेत्रों के साथ सुदूर ग्रावी छेत्रों के बच्चे भी अब खगोलिये जानकारी से लैस होंगे। साथी वे पिर्थवी और उसके वायू मंडल में होने वाले परिवर्थनों की वजहों से रूबरू हो पाएंगे। एस्ट्रोनोमी लैब विद्यार्थों के ज्यान वर्दन में मील का पत्थर साबित होगा। साथी सविछात्रों के अंदर अंत्रिक्ष के वहवारी ज्यान के परती उत्सुकता जागरी थोगी। एस्ट्रोनोमी लैब से विद्यार्थों के हर सवाल का जवाब मिलेगा। विद्यार्थी जान सकेंगे कि आस्मान का रंग नीला क्यों होता है। तारे क्यों चमकते हैं। चांद सूरज कहां छुप जाते हैं। वही रात के समय में आसमान काला क्यों दिखाई देता है इस अनोखे कदम से अब आम बच्चों में भी खगोली अध्यन के परती रूची बढ़ेगी एवं उनमें छोटी सी उम्र से ही साइंटिफिक टेमपर का विकास होगा झीजन हुआ देता है झाल झाल